Hello everybody, welcome to ARHAAN ENTERTAINMENT. कल मैंने Shershah का ट्रेलर देखा एंड लिटरली गूज़बम्प्स आ रहे थे, बट तमिल डायरेक्टर विष्णुवर्धन ने आग लगा दी भाई। जिस तरह से उन्होंने इस पूरी मूवी को डायरेक्ट किया, वो ट्रेलर में आपको ऐसा देशभक्ति की भावना फील होती है और आपको ऐसा लगता है कि हमको एक ऐसी कहानी देख रहे हैं वो हमको नहीं हमारे आने वाली काफी जनरेशन को इंस्पायर कर सकती है। ये तब मुमकिन होता है जब एक अच्छा डायरेक्टर किसी फिल्म को डायरेक्ट करता है। और विष्णुवर्धन की मैं तारीफ करूंगा, और जिसको नहीं पता मैं बता दूं कि ये एक तमिल डायरेक्टर है जो कि पहली हिंदी मूवी डायरेक्ट कर रहे हैं। उसके अलावा SiddharthMalhotra, यार ये उन एक्टर्स में से एक है जिनकी यूट्यूब में जितने भी यूट्यूबर्स लोगों ने बजा के रखी है और सीरियसली उनकी मूवीज ऐसी थी भी, लेकिन इस पर्टिकुलर मूवी ऐसा लग रहा है कि नहीं, SiddharthMalhotra बहुत ही जबरदस्त कमबैक करेंगे और अगर उनकी ये मूवी चलती है तो भाई पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे। लेकिन फिर उसके बाद उनकी नेक्स्ट मूवी कौन सी होती है उस पर डिपेंड होता है। लेकिन यस, ये मूवी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग फिलहाल लग रही है। और जैसे कि अभी भी तुम लोगों को नहीं पता तो ये मूवी एक रियल इंसिडेंट पे बेस्ड है, यानी कि हमारे कैप्टन विक्रम बत्रा जो कि कारगिल में पूरी तरह से बैंड बजा के रखे थे पाकिस्तान वालों। पाकिस्तान का नाम आ ही गया तो मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि बॉलीवुड की मूवीज पाकिस्तान में बहुत ज्यादा फेमस है और पाकिस्तानी हमारे इंडियन मूवीज बहुत देखते हैं, चाहे वो मूवीज हो या वेब सीरीज हो। तो जब इस तरह की मूवीज बनती है जहां पर रियल इंसिडेंट पे जब इंडिया पाकिस्तान के बीच में जो, जो बैटल हुए थे, तो उस बैटल पे जब कोई मूवी बनती है तो पाकिस्तानी ऑडियंस उनको किस नजरिए से देखती है या देखती है भी या नहीं, ये मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना अगर कोई पाकिस्तानी इस पर्टिकुलर वीडियो को देख रहा है तो। इसके अलावा जो मेन टॉपिक पर हमने वीडियो बनाया वो है Shershah versus Bhuj the pride of India. दोनों ही मूवी अगस्त में रिलीज हो रही है, इंडिपेंडेंस डे के वक्त में रिलीज हो रही है और दोनों ही मूवी में भर भर के देशभक्ति डाली गई है और दोनों ही मूवी ट्रू इंसिडेंट पे बेस्ड है। लेकिन अगर ट्रेलर वाइज देखा जाए तो Shershah का ट्रेलर ज्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि उसमें जो चीजें बताई वो काफी हद तक रियल लग रही है। और अगर Bhuj the pride of India की बात करूँ तो वो एक टिपिकल कमर्शियल बॉलीवुड मूवी लग रही है जहां पर हमें मसाला, एंटरटेनमेंट सब कुछ घुसाड़ा गया। हालांकि वो ट्रू इंसिडेंट पे बेस्ड है, लेकिन फिर भी अगर आप उसका ट्रेलर देखोगे Bhuj the pride of India के तो उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें डाली जो रियल लाइफ में नहीं होती है। और अगर Shershah के ट्रेलर की बात करूँ तो Shershah को काफी हद तक रियल रखा। तो ये कुछ ऐसी चीजें जो दोनों ही मूवी को एक दूसरे से बहुत ही ज्यादा अलग करती है। मैं पर्सनली बोलूँ कि कौन सी मूवी ज्यादा ऑडियंस को पसंद आएगी तो मेरे ख्याल से Shershah ही ज्यादा अच्छी लगी, उसमें काफी हद तक अच्छी तरह से प्रेजेंट की है, मतलब बचकानापन नहीं लग रहा है। और Bhuj the pride of India में भले मूवी बहुत ही बड़े स्केल पर शूट हुई हो, भले इसमें Ajaydevgn, Sanjaydutt, सोनाक्षी सिन्हा, नोरा फतेही हो, शरद केलकर हो, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं Shershah के मुकाबले अब वो एक बचकानी सी लग रही है। लेकिन, लेकिन ये बात भी मत भूलना कि दोनों ही मूवी ट्रू इंसिडेंट पे बेस्ड है। अगर दोनों ही मूवी का एग्जीक्यूशन अच्छा है तो ऑडियंस को डेफिनेटली पसंद आएगी। तो अब आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना कि आपको इन दोनों मूवीज में से कौन सी मूवी का ट्रेलर ज्यादा अच्छा लगा और आप दोनों में से कौन सी मूवी पहले देखोगे। हालांकि सबसे पहले Shershah ही रिलीज होगी और उसके बाद हमें शाम को ये particular Bhuj the pride of India देखने को मिलेगी। सर बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then.